So hey friends welcome back to my YouTube channel so आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे इंग्लिश का लेसन प्लान इससे पहले मैंने सारे सब्जेक्ट के लेसन प्लान बनाए हैं physics chemistry botany economics Hindi Sanskrit etcetera सभी लेसन प्लान्स आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाके देख सकते हैं। हेडिंग पड़ी हुई है B L Ed fifth semester all files plus आप लोग लाइब्रेरी विजिट और स्कूल विजिट फ़ाइल जो कि B L Ed fifth semester के लिए इंपॉर्टेंट है, वो भी वहीं से देख सकते हैं। So without wasting any time अगर आप चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस एंड अपडेट्स के लिए। मेरे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है एंड जल्दी जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देख लेते हैं माइक्रो लेसन प्लान किस तरह से बनता है, क्या फॉर्मेट होता है।
सो यहाँ
यहाँ पे सबसे पहले आपको माइक्रो लेसन प्लान हेडिंग डालनी होती है, उसके नीचे आपको डेट, सब्जेक्ट, टॉपिक मेंशन करना होता है लेफ्ट हैंड साइड में, और राइट हैंड साइड में आपको क्लास, पीरियड, ड्यूरेशन मेंशन करना होता है। कौन से टीचिंग स्किल आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं वो भी मेंशन करना होता है, जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चनिंग स्किल है। फेज आप मेंशन कर सकते हैं अगर टीच या रिटीच कर रहे हैं तो यहाँ पे फेज है टीच। टीच उसे कहते हैं जब हम पहली बार लेसन प्लान बना के पढ़ाते हैं, और रिटीच उसे कहते हैं जब सेम लेसन प्लान को हम दोबारा पढ़ाते हैं क्योंकि उसमें कुछ गड़बड़ी होती है। फिर उसके बाद हम लोग कंपोनेंट्स मेंशन कर देते हैं, जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं वो सब हम यहाँ पे मेंशन कर देते हैं जो हमारे टीचर्स हमें देते हैं। इतना वर्क होता है फर्स्ट पेज का। अब आ जाते हैं सेकंड पेज में। तो सेकंड पेज में हमें टेबल बनानी होती है जिसमें कि serial number, pupil teacher activity, students response और कंपोनेंट्स होता है। प्यूपिल टीचर एक्टिविटी में हम पांच क्वेश्चन पूछते हैं क्योंकि ये हमारी क्वेश्चनिंग स्किल है, यहाँ पे कोई भी एक्सप्लेनेशन नहीं देना होता है। स्टूडेंट्स रिस्पॉन्स में हम लोग उन्हीं क्वेश्चंस के आंसर लिखते हैं, वो भी फुल स्टेटमेंट में, फुल सेंटेंस में। देन कौन कौन से कंपोनेंट्स यहाँ पे यूज हुए हैं उन्हें हम लिख देते हैं one two three four A B C D, जो भी आपने जैसे भी पहले पेज में कंपोनेंट्स लिखे हैं। देन आ जाते हैं थर्ड पेज। तो थर्ड पेज हमारा ऑब्जर्वेशन टेबल का होता है। ऑब्जर्वेशन टेबल में हम लोग सीरियल नंबर, कंपोनेंट्स और रेटिंग स्केल बनाते हैं। कंपोनेंट्स वही सेम कंपोनेंट्स होते हैं जो फर्स्ट पेज में हमने लिखे होते हैं, जैसे लिखे होते हैं सेम टू सेम ऐसे ही लिखने होते हैं। रेटिंग स्केल वन टू सेवन यहाँ पे बनी है। ये रेटिंग स्केल आपके टीचर्स रेट करते हैं जब आप उनके सामने टीचिंग करते हैं, और सजेशंस भी तभी वो लिखते हैं। जो भी गलतियां वो पाते हैं आपके टीचिंग के दौरान वो यहाँ पे सजेशन के तौर पे लिख देते हैं। सो, जो भी गलतियां हमारे पहले लेसन प्लान में होती है यानी टीच वाले लेसन प्लान में, उन्हें सुधारने के लिए हम रीटीच बनाते हैं। Same true copy lesson plan होता है, बस हम लोग उसे अच्छे से पढ़ाते हैं, जो गलतियां पहले होती हैं उन्हें रिपीट नहीं करते हैं। बाकी सेम पूरा वैसे का वैसा ही लेसन प्लान यहाँ पे बना दिया जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे बस फेज रीटीच मेंशन कर देते हैं हम लोग और जो भी गलतियाँ वहाँ पे हम लोग ने की होती है यहाँ पे उसे करेक्ट कर देते हैं। आप प्यूपल टीचर एक्टिविटी वाले सेक्शन में क्वेश्चन देख सकते हैं। सारे ही क्वेश्चन हमेशा डब्ल्यू एच वर्ड यानी व्हाट, विच, इन शब्द से स्टार्ट होने चाहिए एंड टॉपिक को हमेशा अंडरलाइन करना चाहिए।
So,
सारे ही लेसन प्लान्स आप फटाफट से यहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस एंड अपडेट्स के लिए मेरे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Okay, bye.